पिछले एपिसोड में आपने देखा कि भावना अपने गरीब ससुराल में भी बहुत खुश थी वहीं पारुल अपने ससुराल में परिशान थी क्योंकि उसकी सास उसे ताने मारती थी और संदीब बिजनेस में इतना बिजी था कि पारुल को टाइम नहीं दे पाता था वहीं कुछ समय बाद भावना ने अपनी मेहनत से मिठाई की दुकान भी खोल ली थी और अब उनकी गरीबी भी दूर हो गई थी तवी एक दिन भावना बाजार में पारुल और राहुल को एक साथ देख लेती है और वो काफी चौंक गई थी अब आगे पारुल को राहुल के साथ देखकर भावना यही सोचती रहती है कि पारुल आखिर फिर से राहुल के साथ क्यों आ गई थी शाम के वक्त वो पारुल को फोन करती है कॉल पर मुझे क्यों फोन किया है भावना तुम जानती हूँ मैंने क्यों फोन किया है हाँ तुम यही कहना चाहती हूँ न कि मैं राहुल के साथ क्या कर रही थी ये वो हाँ, तुम क्यों दुबारा गाहुल से बात करने लगी हो तुम्हारी शादी तो हुच चुकी है पारूल तो क्या करूँ, मेरी सास मुझसे नफरत करती है और संदीब के पास तो मेरे लिए टाइम ही नहीं है आखे मेरा भी तो मन करता होगा किसी से बात करने का तो इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि तुम एक्स्ट्रा मेरेटल अफेर चलाओगी तुम्हें संदीब को समझाना चाहिए मुझे ज़ादा ज्यान मत दो और मेरी पर्सनल लाइफ में इंटरफे करने की जरुवत नहीं है, समझी? लेकिन तुम गलत करी हो पारुल जस्ट शट अप घुस्से में पारुल फोन काट देती है लेकिन भावना को अपनी बहन की चिंता हो रही थी इसलिए वो पारुल के बारे में बात करने के लिए अपने माई के जाती है और कावेरी उसे देखकर नाक चड़ा लेती है तू क्यों आई अब? अभी थोड़ी दिन पहले ही तो आकर गई थी मा, मुझे कुछ जरूरी बात करनी है मुझे तेरे से कोई बात नहीं करनी जा, अपने बाप से बात करने जाकर नहीं, पापा को इस बारे में कुछ पता नहीं चलना चाहिए मैं बस आप से बात करने आई हूँ क्या है? बोल जल्दी और जल्दी जा यहां से मा, पारूल फिर से राहूल से बात करने लगी है मैंने उसे समझाने की बहुत कोशिश की लेकिन वो नहीं मानी वो ऐसा क्यों करेगी? अब तो उसकी शादी हो गई है यही तो मैंने उससे समझाया कहीं कोई गड़ बढ़ना हो जाए मा, प्लीज आप उससे समझाये चल-चल, जदा ड्रामा मत कर तुझे कौन सी परवा है मेरी बेटी की? अब जा तू, मैं अपने आप समझा दूँगे उसे ठीक है, भावना वहाँ से चली जाती है और काविरी फोन करके पारुल को काफी समझाती है और पारुल इस बात से साफ मुकर जाती है रात के वक्त संदीप ड्रिंक करके घर आता है वो परिशान था, क्योंकि उसे लगा था और बिजनस में काफी घाटा हो रहा था बेटा, ये क्या हाल बना के रखा है? वाँ, आज फिर पीकर आए है, बहुत अच्छी बात है तो क्या करूं मैं पारुल? बिजनस में इतना घाटा लग रहा है गर्जे में डूब गया हूँ मैं ऐसे बिजनस किस काम का, जो आपको ही डूब हो दे ना तो आपकी बिजनस लाइफ अच्छी चल रही है ना ही परसनल लाइफ सबको खोद होगे आप ऐसा मत बोलो पारुल, मैं प्यार करता हूँ तुमसे प्यार इसे कहते हैं आपके पास मेरे लिए एक मिनट भी नहीं है आप तो बस नशे में हैं और अपने दुख में डूबे रहते हैं अपनी बेटी का ये हाल देखकर शमा भी बहुत दुखी थी और अब शमा का स्वभाव भी बदल गया था पारुल ऐसे क्यों बात करती है तू संदीब से उसका हाल तो देख मम्मी जी ये आपकी वज़े से हुआ ना तो आपने मुझे प्यार दिया ना ही अपने बेटे को संभाला तू तो पतनी इसकी तू क्यों नी साथ देती इसका इसे देख देखकर मेरा तो दिल कांपता है नजाने ये कैसे ठीक होगा पहले तो पैसे कमाने की चक्कर में हर जगे हाथ पैर मार लिए अब परिशानी तो होनी ही थी ना इसे इतना घाटा लग गया है हम पर तो दिन बदिन करजा चड़ता जा रहा है गरीबी चा गई है गरीबी आई है तभी तो अब ढल गई है वरना आपने तो मेरा जीना हराम किया होगा था पारूल ऐसे बात मत कर अभी हमारे हालात बिलकुल अच्छे नहीं है अभी तक लोगों को कुछ पता ही नहीं बस बाहर से घर देखकर लोग सोचते है नजाने कितने पैसे वाले है कोई बात नहीं धीरी धीरी सबको पता लग जाएगा जब हम सड़क पर आ जाएंगे धरसल काफी दिनों से नुकसान होने की वज़े से संदीब डिप्रेशन में चला गया था साथी पारूल अब पूरी तरह से संदीब से दूर हो गई थी ये लोग तो डूबेंगे साथी मुझे भी ले डूबेंगे मैं तो जल्दी से राहूल के साथ सेट हो जाती हूँ कुछ दिन बाद संदीब फिर से पारूल से बात करता है लेकिन पारूल बार-बार उसे इग्नोर करती है पारूल क्या बात है? तुम हर वक्त फोन पर ही लगे रहती हो या घर से बाहर होती हो थोड़ा टाइम मुझे भी दे दो क्यों? जब मैं आपसे कहती थी टाइम दे दो तब क्यों नहीं दिया? पारूल इस कंडिशन में मुझे तुम्हारी ज़रूरत है मेरा हाल तो देखो इतना नुकसान हो रहा है कम से कम तुम तो मुझे सपोर्ट करो मुझे तुम्हारी ज़रूरत है पर मुझे आपकी ज़रूरत नहीं है आपने मेरी वैल्यू नहीं की और मुझे आपकी वैल्यू नहीं है ऐसे मत करो पारूल, प्लीज, तु मेरी पत्नी हो, तु मुझे नहीं समालोगी तो कौन समालेगा अपनी मा से कह दो, अब तो वो भी धल गई है, बेटे का दुख दिख रहा है, बहू नहीं दिखी उन्हें पारूल भी अब सात्वे आस्मान पर चड़ी हुई थी, क्योंकि राहूल ने उसे जूटे खाब दिखा दिये थे कुछ दिनों बाद संदीप परेशान होकर भावना से मिलने उसकी दुकान पर पहुंच जाता है, जहाँ पर भावना के साथ जतिन भी था संदीप जी आप, यहाँ, आप काफी परेशान लग रहे हैं आईई, बैठी, क्या बात है संदीप नजाने पारूल को क्या हो गया है, एक तो मुझे बिजनस में इतना लॉस हो गया है, मुझ पर इतना कज चड़ गया है और पारूल है कि मुझसे बात तक नहीं करती आप चिंता मत कीजिए, मैं समझाओंगी पारूल को, लेकिन आप भी काफी ड्रिंक करते हैं, थोड़ा आपको भी सुधार करना चाहिए हाँ संदीप, हर वक्त नशे में रहने से समस्या का समाधान तो नहीं हो जाएगा न, बलकि नुकसान जादा ही होगा हाँ मैं जानता हूँ, मैंने अब खुद में सुधार कर लिया है, मैं उतनी ड्रिंक नहीं करता हूँ, लेकिन न जाने कियो पारूल मुझसे दूर हो गई है, मुझे बहुत चिंता होती है आप इतना परेशान मत हो ये संदीप जी, मैं समझाओंगी उसे हम, बस मैं इसी बारे में बात करने आये था, क्योंकि मैं रिष्टा खत्म नहीं करना चाहता चिंता मत करो, हम पारूल जी से बात करेंगे संदीब बात करके वहां से चला जाता है भावना जानती थी कि पारूल ये सब क्यों कर रही है लेकिन वो सच्चा ही सब को नहीं बता सकती थी भावना तुम पारूल से बात करो समझाओ से वो ऐसा क्यों कर रही है संदीब को उसकी जरूरत है हाँ, मैं बात करूँगी, नजाने क्यों ऐसे चक्कर में पढ़ गई है वो क्या मतलब, कैसे चक्कर में भावना अपने पती पर पूरा भरोसा करती थी, इसलिए उसने राहुल वाली सारी बात जतिन को बदा दी थी ये तो बहुत गलत बात है, शादी के बाद ये सब करना, धोका है ये तो हाँ, मैं जानती हूँ, मैं दुबारा पारूल से बात करने उसकी घर जाऊंगी, मैं उससे समझाऊंगी हाँ, आज ही जाना, शाम होने वाली है, अभी चली जाओ भावना जाने का सोची रही थी, कि तब ही उसके पास संदीब का फोन आता है, और वो बहुत घबराय हुआ था भावना जी, वो पारूल क्या बात है संदीब जी, आप बहुत घबराय हुए लग रहे हैं भावना जी पारूल का फोन नहीं लग रहा है और वो घर पर भी नहीं आई है, ना जाने क्या हो गया है, सुभा से गई हुई है क्या, ऐसे कैसे हो सकता है क्या आपको पता है कि वो कहा गई है, प्लीज कुछ करिए आप चिंता मत कीजिए, मैं कुछ करती हूँ भावना ये बात जतिन को बताती है दोनों परेशान हो गए थे हमने जल्दी से जाना होगा शायद मैं जानती हूँ जतिन आप मेरी साथ चलो हाँ चलो, मैं दुकान बंध कर देता हूँ भावना उसे रास्ता बता रही थी भावना हम कहां जा रहे है क्या तुम्हें पता है कि पारूल कहा पर है नहीं, मुझे पक्का पता तो नहीं है लेकिन कुछ टाइम पहले मैंने एक जगे पर पारूल को राहूल के साथ कार में जाते हुए देखा था मैं उस कार को पहचानती हूँ अच्छा, लेकिन हम कार को कहा डोटेंगे वो कार एक बंद गली में जा रही थी शायद उसी गली में राहूल रहता हो एक बार जाकर तो देखे जतिन और भावना जल्दी से वहां पहुंच जाते हैं और खुश किस्मती से उस बंद गली में एक घर के बाहर भावना को वही कार दिख जाती है देखो जतिन, ये वही कार है उस दिन पारूल इसी कार में राहूल के साथ थी लगता है ये ही घर है तो चलो अंदर ऐसे अंदर नहीं जा सकते नजाने अंदर क्या है? कोई दुरगटना ना हो जाए हमें पुलिस को बुलाना चाहिए ठीक है, मैं बुलाता हूँ जतिन कॉल करके जल्दी से पुलिस को वहां बुला लेता है और कुशी दिर में चार पुलिस वाले वहां आ जाते हैं और डोर बेल बजाते हैं पर राहूल दरवाजा नहीं खोलता ये दर्वाजा क्यों नहीं खोल ला हा? लगता है दर्वाजा तोड़ना पड़ेगा पुलिस वाले धक्का देकर राहूल के घर का दर्वाजा तोड़ देते हैं और अंदर एक कमरे में देखते हैं कि पारूल वहां कुर्सी पर बेहुशी की हालत में रसी से बंदी हुई थी और राहूल सारा समान पैक करके वहां से निकलने की तैयारी में था ओ नो! हैंड्स अप! खेल खाद्म! अरेश्ट करो इसे! राहूल खिरकी से कूद कर भागने की कोशिश करता है पर उसे पकड़ लिया जाता है भावना इस सब तेरी वज़े से हुआ है! छोड़ूँगा नहीं मैं तुझे! पहले जेल की हवा तो खा ले! भावना जल्दी से अपनी बेहन की रसियां खोलती है और उसकी मूँपर थोड़ा पानी छड़क कर उसे होश में लाती है वही पुलिस राहूल को गिरफतार करके ले गई थी! पारूल होश में आते ही रोने लग जाती है और भावना को गली से लगा लेती है राहूल मुझे किन्नाप करके लेकर जाने वाला था हम जानते हैं पर सब ठीक हो गया है रो मत पारूल मुझे माफ कर दो भावना तुम सही कहती थी मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी हाँ शुक्र है कि तुम बच गई तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया लेकिन तुमने बहुत बड़ी कीमत चुकाई है कुछ भी हो सकता था हाँ वो तो शुकर है कि भावना को अंदाजा था कि तुम यहाँ हो वर्णा ना जाने राहुल तुम्हें कहा ले जाता हाँ जी जा जी मेरी बेवकूफी की वज़े से ही ये सब कुछ हुआ है मैंने अपने पती को भी धोगा दिया और राहुल ने भी मेरे साथ ये सब किया शादी के बाद पती के साथ ये सब करना गलत होता है पारुल अंधी थी मैं अब संदीब को पता लगेगा तो क्या होगा चिंता मत करो, हमने संदीब जी को कुछ भी नहीं बताया और नहीं कभी बताएंगे लेकिन तुम वादा करो, आज के बाद तुम ऐसी हरकत कभी नहीं करोगी संदीब भी बहुत परिशान है, उससे तुम्हारी जरूरत है पारुल वो हमारे आगें गिरगड़ा रहा था, क्योंकि वो तुम्हें खोना नहीं जाता संदीब जी बहुत अच्छे हैं, बस उन्हें बिस्निस में लॉस हो गया वो मुझे इतना कहते थे कि उन्हें मेरी जरूरत है, लेकिन मैंने एक ना सुनी क्योंकि मैं तो राहुल में बिजी थी, यही तो तुमने बेवकुफी कर दी, अब तुम कसम खाओ कि तुम आज के बाद ऐसी कोई हरकत नहीं करोगी, कभी अपने पती को धोका नहीं दोगी अगर बुरा वक्त देखकर हमारा जीवन साथी भाग जाए, तो क्या फाइदा ऐसे साथी का, भावना से कुछ सीखो, मैं भी कितना गरीब था, पर इसने सब ठीक कर दिया अब तुम्हे भी संदीब जी का पूरा साथ देना है, सच्चे मन से हाँ, मैं कसम खाती हूँ, अब गलती नहीं करूँगी, पर आप कभी उनको इस बारे में मत पता लगने देना चिंता मत करो, चलो, हम तुम्हें घर ले चलते हैं यह आखरी गलती है, अब कुछ नहीं करूँगी, मुझे बहुत अच्छे से समझ में आ गई है, मेरी जिंदगी आप दोने की वज़े से ही बची है, थांक यू तो आखर, इतना सब होने के बाद, पारूल को समझ में आ ही जाती है, और वो पूरे मन से संदीब के पास वापस आ गई थी, भावना और जतिन ने भी पारूल की कोई भी बात नहीं बताई थी, पारूल अपने ससुराल में खुशी-खुशी रहने लगी थी, खैर, अभी तो गरीबी का माहल था, लेकिन वक्त के साथ सब सही हो रहा था, संदीब ने दूसरा काम भी करना शुरू कर दिया था, वहीं भावना और जतिन की जिंदगी पहले की तरह ही खुशनुमा चल रही थी, तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी स्टोरी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताईगा.